नमस्कार विद्यार्थियों, आज की कक्षा में हम हिंदी के पाठ एक की कविता वह चिड़िया जो का प्रश्न अभ्यास करेंगे। प्रश्न संख्या एक, कविता पढ़कर तुम्हारे मन में चिड़िया का जो चित्र उभरता है उस चित्र को कागज पर बनाओ तथा उसकी विशेषताएं लिखो। यानी कि आपने जो कविता को पढ़ा है उसके बाद में तुम्हारे मन में जो चिड़िया का चित्र उभरा है उसका आपको एक कागज़ पर चित्र बनाना है और उसकी विशेषता लिखनी है। तो इसके उत्तर में आप कोई भी एक चिड़िया का चित्र बना सकते हैं और लिख सकते हैं, चिड़िया का आकार छोटा है, वह नीले पंखों वाली सुंदर चिड़िया है, उसे स्वतंत्रता अत्यंत प्रिय है, वह बहती नदी का पानी पीती है, चिड़िया मधुर स्वर में जंगल में गाती है। प्रश्न नंबर दो, तुम्हें कविता का कोई और शीर्षक देना हो तो क्या शीर्षक देना चाहोगे? उपयुक्त शीर्षक सोचकर लिखो। यानी प्रश्न में पूछा है कि इस कविता में शीर्षक दिया हुआ है वह चिड़िया जो, यदि आपको उसी कविता का कोई और शीर्षक देना हो तो आप क्या दोगे, आपको सोचकर बताना है। उत्तर, कविता का अन्य उपयुक्त शीर्षक नन्ही चिड़िया, सुंदर चिड़िया, नीले पंखों वाली चिड़िया आदि हो सकते हैं। अगला प्रश्न है, इस कविता के आधार पर बताओ कि चिड़िया को किन किन चीज़ों से प्यार है। यानी कि हमने जो कविता पढ़ी है उसी कविता के आधार पर बताना है कि चिड़िया को किन किन चीज़ों से प्यार है, यानी कि उसे कौन कौन सी चीज़ें पसंद हैं। उत्तर, चिड़िया को दूध भरे ज्वार के दाने, नदी और जंगल से बहुत प्यार है। उसे एकांत में मधुर स्वर में गाने तथा बहती नदी का जल पीने से भी प्यार है। अगला प्रश्न है, आशय स्पष्ट कीजिए। आशय का मतलब व्यक्ति के मन की वह इच्छा जो कोई भी कार्य करने के लिए प्रेरित करती है। क रस उड़ेलकर गा लेती है, इसका आशय है रस उड़ेल कर गा लेती है, अर्थात चिड़िया जंगल में स्वतंत्र रूप से रहती है, उसे किसी तरह का बंधन नहीं है। स्वतंत्र होने के कारण वह अत्यंत मधुर स्वर में गाती है, उसका स्वर बहुत मीठा है। ख, चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है। इसका से उत्तर, चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है, अर्थात स्वतंत्र होने के कारण चिड़िया वन, उपवन, पर्वत, नदी आदि जगहों पर कहीं भी आ जा सकती है। अपनी इच्छा से इधर उधर उड़ सकती है। चिड़िया किनारों तक उफनती नदी की जल राशि का अनुमान लगाती है और उस जल राशि में से जल का मोती लाती है, अर्थात उसी पानी से चिड़िया अपनी प्यास बुझाती है। इसलिए पानी मोती के समान ही अमूल्य है। आगे, कवि ने नीली चिड़िया का नाम नहीं बताया है, कौन सी चिड़िया रही होगी? इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए इन पक्षी विज्ञानी सालिम अली की पुस्तक भारतीय पक्षी देखो। इनमें ऐसे पक्षी भी शामिल हैं जो जाड़े में एशिया के उत्तरी भाग और अन्य ठंडे देशों से भारत आते हैं। उनकी पुस्तक को देखकर तुम अनुमान लगा सकते हो कि इस कविता में वर्णित नीली चिड़िया शायद इनमें से कोई एक रही होगी। नीलकंठ, छोटा किलकिला, कबूतर, बड़ा पतरिंगा। उत्तर, इस कविता में वर्णित नीली चिड़िया शायद नीलकंठ रही होगी, क्योंकि उसके शरीर का अधिकांश भाग का रंग नीला, आकार छोटा तथा आवाज़ मधुर होती है। नेक्स्ट प्रश्न, नीचे कुछ पक्षियों के कुछ नाम दिए गए हैं, उनमें यदि कोई पक्षी एक से अधिक रंग का है तो लिखो कि उस पक्षी के किस हिस्से का रंग कैसा है। जैसे तोते की चोंच लाल है, शरीर हरा है।
इस प्रश्न के उत्तर में हमने चार पक्षियों को लिया है, जिसमें पक्षी का नाम, उसकी चोंच का रंग, शरीर का रंग, आँख का रंग और गर्दन का रंग लिया है। सबसे पहले पक्षी है मैना, जिसकी चोंच का रंग, मैना कैसी होती है? काली चोंच, शरीर का रंग धब्बेदार, आँख का रंग काली और गर्दन का रंग धब्बेदार। फिर पक्षी है कौवा, तो कौवे के तो चोंच का रंग भी काला, शरीर भी काला, आँख भी काली और गर्दन का रंग भी काला, यानी कि कौवा कैसा होता है? पूरा ही काले रंग का होता है। उसके बाद में बतख। बतख की चोंच का रंग हल्की नीली, शरीर का रंग भूरा सफ़ेद, आँख का रंग काली, गर्दन का रंग सफ़ेद और या भूरी। फिर पक्षी है कबूतर, चोंच काली, शरीर का रंग भूरा या सफ़ेद, आँख का रंग लाल, गर्दन का रंग चमकीली हरी। अगला प्रश्न, कविता का हर बंद वह चिड़िया जो से शुरू होता है और मुझे बहुत प्यार है पर ख़त्म होता है। तुम भी इन पंक्तियों का प्रयोग करते हुए अपनी कल्पना से कविता में कुछ नए बंद जोड़ो। तो इसका उत्तर हो सकता है या आप भी इस प्रकार से नए पद जोड़ करके कविता बना सकते हैं। वह चिड़िया जो पंख फैलाकर नभ को छूने के लिए ऊंची उड़ान लगा लेती है, वह छोटी सी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नभ से बहुत प्यार है। आगे, वह चिड़िया जो डुबकी लगा लगा कर अपनी आग बुझाने को नदी में डुबकी लगा लेती है, वह छोटी सी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे जल से बहुत प्यार है। इस प्रकार से आप भी कुछ पंक्तियाँ बना करके इस कविता को और आगे बढ़ा सकते हो। नेक्स्ट है, तुम भी ऐसी कल्पना कर सकते हो कि वह फूल का पौधा जो पीली पंखुड़ियों वाला महक रहा है, मैं हूँ। उसकी विशेषताएं मुझमें है। फूल के बदले वह कोई दूसरी चीज़ भी हो सकती है, जिसकी विशेषताओं को गिनाते हुए तुम उसी चीज़ से अपनी समानता बता सकते हो। ऐसी कल्पना के आधार पर कुछ पंक्तियाँ लिखो।
जैसे वह सूरज जो होले होले उठकर जग में रोशनी कर देता है, वह गोल थाली जैसा चमकता हुआ मैं हूँ, मुझे रोशनी से बहुत प्यार है। आगे भाषा की बात, प्रश्न नंबर एक। पंखों वाली चिड़िया, ऊपर वाली दराज, नीले पंखों वाली चिड़िया, सबसे ऊपर वाली दराज। यहाँ रेखांकित शब्द विशेषण का काम कर रहे हैं। ये शब्द चिड़िया और दराज संज्ञाओं की विशेषता बता रहे हैं। अतः रेखांकित शब्द विशेषण है और चिड़िया दराज विशेष्य है। यहाँ वाला वाली जोड़कर बनने वाले कुछ और विशेष्य दिए गए हैं। ऊपर दिए गए उदाहरणों की तरह इनके आगे एक एक विशेषण और जोड़ो। जैसे मोरों वाला बाग, तो अब हम इसमें सुंदर जोड़ सकते हैं, जैसे सुंदर मोरों वाला बाग। यहाँ सुंदर क्या है? विशेषण है। पेड़ों वाला घर, तो यहाँ हम हरे भरे पेड़ों वाला घर, कैसे पेड़ों वाला? हरे भरे, तो यहाँ हरे भरे क्या है? विशेषण है। फूलों वाली क्यारी, यहाँ हम रंग बिरंगी जोड़ सकते हैं, यानी रंग बिरंगी फूलों वाली क्यारी। रंग बिरंगी विशेषण है और फूलों वाली विशेष्य। स्कूल वाला रास्ता, तो यहाँ हम इसमें छोटा स्कूल वाला रास्ता यानी कि छोटा विशेषण शब्द जोड़ सकते हैं। हंसने वाला बच्चा, यहाँ हम अधिक हंसने वाला बच्चा यानी अधिक विशेषण शब्द जोड़ सकते हैं। आगे शब्द दिया है मूछ वाला आदमी, इसमें हम विशेषण जोड़ सकते हैं काली मूछ वाला आदमी, यानी कि कैसी मूछें हैं उसकी? काली। या यहाँ पर लंबी शब्द भी जोड़ सकते हैं, लंबी मूछ वाला आदमी। तो वो ये सब ये क्या हो जाएंगे? उसकी विशेषता यानी कि विशेषण।
आगे प्रश्न है, वह चिड़िया डैश जुंडी के दाने रुचि से डैश खा लेती है। वह चिड़िया डैश रस उड़ेल कर गा लेती है। कविता की इन पंक्तियों में मोटे छापे वाले शब्दों को ध्यान से पढ़ो। पहले वाक्य में रुचि से खाने के ढंग की और दूसरे वाक्य में रस उड़ेल कर गाने के ढंग की विशेषता बता रहे हैं। अतः यह दोनों क्रिया विशेषण हैं। नीचे दिए गए वाक्यों में कार्य के ढंग या रीति से संबंधित क्रिया विशेषण छांटो। जैसा कि बच्चों, आपने प्रश्न में पढ़ा कि जो शब्द या जिन शब्दों से हमें क्रिया की विशेषता के बारे में पता लगे, वे शब्द कौन से होते हैं? क्रिया विशेषण। या क्रिया की रीति का ढंग का पता लगे, वे शब्द क्रिया विशेषण होते हैं। जैसे सोनाली जल्दी जल्दी मुँह में लड्डू ठूंसने लगी। इस वाक्य में सोनाली है वो मुँह में लड्डू ठूंसने का काम कर रही है और कैसे कर रही है? जल्दी जल्दी। तो इस वाक्य के अंदर क्रिया विशेषण क्या होगा? जल्दी जल्दी। दूसरा है, गेंद लुढ़कती हुई झाड़ियों में चली गई, यानी गेंद है वो झाड़ियों में कैसे गई है? लुढ़कती हुई। तो यहाँ लुढ़कती हुई शब्द है वो क्रिया विशेषण है, क्योंकि गेंद के जाने की इसके अंदर क्रिया बताई गई है। तीसरा है, भूकंप के बाद जनजीवन धीरे धीरे सामान्य होने लगा। यहाँ पर क्रिया विशेषण है वो जनजीवन है वो सामान्य कैसे हुआ है, किस प्रकार से हुआ है? धीरे धीरे। तो यहाँ पर क्रिया की विशेषता यानी क्रिया विशेषण जो शब्द है वो है धीरे धीरे। कोई सफ़ेद सी चीज धप से आँगन में गिरी, यानी कि चीज है वो आँगन में कैसे गिरी है? धप से, यानी कि इस वाक्य में चीज के गिरने का तरीका या रीति बताई गई है धप से। तो यहाँ क्रिया विशेषण शब्द है वो है धप से। आगे है, टॉमी फुर्ती से चोर पर झपटा। तो यहाँ क्रिया विशेषण शब्द है वो है फुर्ती से, क्योंकि टॉमी के चोर के ऊपर जो झपटने का तरीका या रीति है, यानी कि टॉमी चोर पर किस प्रकार से झपटा? फुर्ती से। अगला, तेजिंदर सहम कर कोने में बैठ गया। यहाँ पर तेजिंदर जो है वो कोने में किस प्रकार से बैठा है, कैसे बैठा है? सहम कर। तो यहाँ उसकी क्रिया विशेषण, उसकी क्रिया की विशेषता क्या होगी? सहम कर। अगला है, आज अचानक ठंड बढ़ गई, यानी आज ठंड बढ़ने का तरीका या आज ठंड बढ़ने की रीति कैसी है? अचानक से। तो यहाँ क्रिया विशेषण क्या होगा? अचानक।